मित्रो जय मता दी, आप देखे हैं धर्म सिक्षा धर्म सिक्षा में रोज की तरह एक बार फ्रेशे मैं जीनू आज का संपून रासी फल लेकर ये संपून रासी फल है गुरु वार्याने की 30 सितंबर 2021 का अगर आज के पंचांग की बात करें तो आज है विक्रम संपत 2078 आज स्मीन मास केष्ण बक्ष की नौमी देथी नौमी देथी आज सामके 6 बच कर 24 मेरत करेगा तरदुपुर्ण फिर दसमी देथी आरंब हो जाएगा नशतर पुर्ण वरसू रहने वाला है पुर्ण वरसू रहने वाला है वरत्यो हार में आज है मातर नौमी साथी जीत पुत्र का वरत का आज पारन भी किया जाएगा वित्रों कर आपको आज का पंचांग और फिर विस्तार जानने है एक-एक मोहतों में जानना है डिस्क्रिप्शन में आज के पंचांग का लिंक दिया हुआ है, वहाँ जाकर आप आज का पंचांग विश्तार पुर्वक जान सकते हैं, एक एक मुटवा में जान सकते हैं करियो के वीडियो में हम जानने वाला है, यानि कि आपके लिए आज का लखी नमर क्या रहने वाला है तो वीडियो में हमारे साथ अंतग बने रही है और संपून राशीफल का लाव उठाई है राशीफल का वीडियो पसंदाई जानकरी अच्छी लगे तो से लग करें कमेंट बाक्स में जय मता दी जयोड लिखें मितुर आज के 12 राशी का राशीफल आपको बताना आरम करूं उससे पहले आएए एक नज़र डालते हैं आज के गरहों के स्थिति पर क्योंकि गरहों के स्थिति पर पूरा का पूरा राशीफल निरभर करता है आज राहू बरीस आसी में चंद्रमा मिथुन रासी में, सुर्य मंगल के साथ कन्या रासी में, सुक्र बुद्ध के साथ तुला रासी में आज है और केतु विश्चिक आसी में सनी गुरु के साथ मकर रासी में विराजित है मिथु रासीम चंदरमा आज सांगे चार बच का 46 मेर तक रहेगा उसके बच चंदरमा का फिर करक रासी में परवेश हो जाएगा तो इन ही से भी ग्रहों का मिला दाहल आज के रासी फ्ल में हम जानेंगे तो आईए बात करते हैं पहली रासी में सासी की में सासीम चंद्रमा आज 11 होए स्थान में विराजित है जिसके फ्रसुप जो मेहनत आपने बीते दिनों में किया है उसका फल आपको अब मिलेगा जिसके कारण आपके आत्मिस्वास में बिड़धी होगी आज आप कोई भी नया कारी करने के लिए प्रेरित भी रहेंगे और अगर आप अपनी बुद्धी का इस्तेमाल करेंगे तो पारिवारिक समस्या सुदारने में आपको सफलता प्राप्त होगी आज आपके धहरी में कमी आ सकती है जिसके कारण आपके बने हुए काम भी बिगर सकते हैं व्यापार और धन की बात करें तो आज आप अपने बात देने से बिलकुल बज़े हैं अगर कोई जरत्मन भक्ती ना हो तो उसे पैसे उधार ना दें ऐसे पैसे आपके डूब सकते हैं विद्यार्थी की बात करें तो विद्यार्थियों के लिए आज करें अच्छा रहने वाला है आज आप अपने पढ़ाई के लिए अनुकुल का ध्यान जोर रखें प्रेम समन की बात करें तो छोटी मोटी बातों को लेकर आप अपने जीवन साथी साज उलत सकते हैं एक दूसरे से वादवाद किस्तेती उत्पन नहों सकती है लेकिन यह सब होने के बाबजूद आपके रिष्टे मधूर बने रहेंगे जीवन साथी की विरिशासीम चंदरमा आज 12 हुए स्थान में विराजित है जिसके फसुव आज आप अगर किराय के मकान में रहते हैं तो आपके मकान मालिक के साथ समन बिगर सकते हैं तो यहां पर साधानी चरूर बढ़ते हैं आज आपको संतान के तरब से खूसी हो सकती है पारिवार में फिर भी सकारत्मक बतावरन बना रहेगा किसी पुरानी समस्या का अंत भी संभव है अपने आत्मिस्वास में कमी बिल्कुल ना ने दे अपने वार्णी प्याद नियंतन रखें क्योंकि आज आपके लराई जहकरे की योपी बन रहे हैं ऑफिस में आपके सीनियर आपक अपने व्यापार को लाब में ले जा सकते हैं, अगर अच्छी योजना बनाएंगे और उस पर अमल भी करेंगे, तो आप अपने हानी को लाब में बदल सकते हैं, विद्यार्थी की बातकित विद्यार्थियों का मन चंचल रहेगा, परहाई के लावा अन्ने चीजों में समय बरबाद ना करें, अपने पढ़ाई पर ध्यान दे, सिक्छा के छेत में विद्यार्थियों का दिक्कत का सामना करना पढ़ सकता है, स्वास्त की बातकित आज आपका मन असान रहे सकता है, मेडिटेशन करना आपके लिए लाब डायक सिद्ध होगा, जो आतक हाय बलेट प पन होगी, प्यार के जार करने के लिए आज के अच्छा रहने वाला है, आज के लिए दूट से बने वीचीये खाएंगे, तो आपके लिए सुब रहेगा, आपके लिए आज का सुब रंग, महरून रंग, लखी नमर 9 रहेगा, बात करेंगे मिथुन रासी की, मिथुन रा सरस्यों के बीच मनमोटाओ बढ़ सकता है, अगर आज पूरे परिवार के साथ कोई धार्मिक कार्याप करेंगे, तो उसमें आपको सफलता मिलेगी, आज आपको आपके सहयोग्यों का सहयोग प्राप्त होगा, लेकिन ध्यान रहे, वह आपके काम का क्रेडिट भी लेने का प्रियास करेंगे, आज किसी सुनशनाई बातों पर आँख मूल कर भरोसा ना करें, सच्चाई को परकें तब ही आगे बरें, व्यापार और धन की बातकेद, व्यापारियों को आज कोई भी निरने, बहुत ही सोच समझ कर लेना चाहिए, किसी अचानक सहय चुनोतियों का स आपती चाहते हैं, उसके लिए अच्छी योजना बना कर मेनद करें, सफलता आपको मिलेगी, स्वास्त की बातकेद, आज आपको अपने स्वास्त के परती सचेत रहना चाहिए, जिन जात्कों को हाई या लो ब्याट प्रिसर की सिकायत रहती है, वो आज अच्छा महसूस क करेंगे, प्रेम समंद की बात के तो आज अपने जीवन साथ ही के साथ आपकी नोग जोग भी हो सकती है, बाद में सब कुछ ठीक भी हो जाएगा, और विवाही जातक प्रेम समंद में कोई भी नया रिस्ता बनाने से पहले, सामने वाले को जोर परक है, आज आपके प्रेम समंद में किसी प्रकार की चिंता उत्पन हो सकती है, आज किन केला खाएंगे, तापके लिए सुब रहेगा, आपके लिए आज का सुब लाइट येलो कलर, लकिन नमर पांच रहेगा, बात केंगे करकरासी की, करकरासी में चन्दमा दूसरी अस्थान में विराजित है, जि अगर किसी के साथ किसी की मदद करते हैं, अब तो उसका फाइदा भी आपको मिलेगा, बीना जांच परताल के किसी वेबसाइए या कानूनी दस्थावेज पर हस्ताक्षर ना करें, इससे आप मुस्किलों में पढ़ सकते हैं, व्यापार और धन की बात के तो आज आज आज आज आप उन पर विजय प्राप्त कर सकते हैं, जो आतक नोकरी कर रहें, उनके लिए आज के अच्छा रहने वाला है, आपके सीनियर या बोस आपके कारी से प्राववित हो सकते हैं, लेकिन आपको सलाह दी जाती है कि अपने बोस के सामने खुद की पर भी ना करें, इससे आप निगेटी में जा सकते हैं, विद्यार्थी की बातकित, प्रतियुक्ता पर इच्छा के त्यारी करने वाले विद्यार्थी, अपने दिर इच्छा सकती से लक्ष को प्राप्ट कर सकते हैं, तो अपने पढ़ाई पर इस ध्यान दे, स्वास्त की बातकित, आज आ प्रावर का अधिकारत हैं इससे आपके समन मधूर बने रहेंगे आज की निगर हरी सब्जियां खाएंगे तो आपके लिए शुब रहेगा आपके लिए आज का सुब रंग गुलाबी रंग लखी नमराज का आठ रहेगा बात केंगे सिंग रासि की सिंग रासिम चंदरमा आप तीसरे अस्थान में विराजित है जिसके फैसुब आज आज आपको आपके छोटे भाई बहनों का सहयोग प्राप्त होगा आप किसी जोरतमन्द बक्ति की मदद जरूर करें इससे आपको विजीवन में फायदा होगा अपने पिता या उच्छे दिकारियों का सहयोग आपको प्राप्त होगा सामाजिक कारियों में आपके रूची बनी रहेगी मन में नए ने विचाराएंगे उन विचारों को सहेज कर अपने जीवन में आगे बरहें स्वादिष्ट भोजन का आप अनन्द उठा पाएंगे परिवार के साथ किसी धार्मी की आत्रा पे जान अपने विरोधियों पर विजय प्राप्त कर पाएंगे आर्थिक मामलों में आपको सफलता प्राप्त होगी परिवार के किसी व्यक्ति से धनला भी हो सकता है जो आतक नोगरी कर रहें उनके ऑफिस में उनको ऐसे लोगों से साब्धान आना चाहिए जो उनके दोस्तों हैं लेकिन उनकी ज़्य विजाने के कोशिस करते रहते हैं विद्यार्थी की बात के तो आज के दिन मिजल्दा रहेगा परहाई साब का मन भटकेगा ऐसी में अपने लक्स का ध्यान करेंगे तो आपको फाइदा भी होगा सौस्त की बात के तो आज आपका स्वास्त अच्छा रहेगा चुस्ती और फुर्ती का आप अनभाव करेंगे लेकिन मौसमी बिवारियां आपको परिशान कर सकती है तो सचेत रहें प्रेम समन्थ की बात के तो आज आप जीवन साथी के साथ समय बिताएंगे इससे आपको और आपके जीवन साथी को दोनों को अच्छा महसूस ह आज के लिए के चांदी के बरतन में खे खाएंगे तो आपके लिए डारिया की बात के अनभावार्य का और हैं और आपके दोस्ति के साथ आपको अच्छे समन्थ बनाके रखने का प्रयास करना चाहिए उनसे लार्शibilidad की समभावना बन रहे हैं सानती सि़र सब्गर काम ल आप अपने कारियों को बहतर धंग से कर पाएंगे जो आतक मीडिया से जुरे हुए उनके लिए भी आज के रिच्छा रहने वाला है व्यापार और धंगी बात करेंद आज आज आपने साहस और प्राक्रम के बल पर अपने कारी छेत में स्थिति को सुधार सकते हैं आपका आर्थिक पक्ष मजबूत होगा यस और किर्थी में विर्धी भी होगी अपने व्यापार में तेजी देखने को आपको मिलेगा अपने काम पर फोकस हैं इससे आपको फाइदा होगा नोकरी करने वाई जातकों के अपने सीनियर अधिकारियों से अब मतभेद बढ़ सकते हैं तो यहाँ पर आपको सामधने निश्ची तोर पर बढ़तनी चाहिए अपने फिजूल खर्चों पर नियंतन डखना चाहिए आपको विद्यार्थी की बात के तो आज विद्यार्थियों को सिक्षा के छेतर में सुभफ़ों की पापती होगी तो डटकर मेहनत करें सफलता मिलेगी आपको स्वास्त की बात के जीन जातकों को जोरों का दर्द रहता है उन्हें आज परिशानी रह सकती है आज आपका ब्लड पेसर नॉर्मल रहेगा व्यायाम करें योग करें इससे आपको स्वास्त में फायदा होगा प्रेम समन की बात के तो आज आज आपके जीवन साथी के साथ किसी दूसरे की वज़े से मतभेद आपके उत्पन हो सकते हैं तो कुछ भी ऐसा सोचने से पहले बातों को गहराई से जारूर जाने आज किन मसूर की दाल खाएंगे तो आपके लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुब रंग लेमन करर लखी निमराय कर रहेगा चार बात करें तुलारा सिकी तुलारा सिम चंदरमा आज पांचवे स्थान में विराजित है जिसके प्रसुप आज आपको कई परकार के परिशानियों से मुक्ती मिल सकती है कदात्मक कारियों में आपके रूची बढ़ेगी आपके व्यक्तित में सकारत में बदलाव आ सकता है आज अपनी माता के साथ कुछ समय जरूर बिताएं और उनकी मन स्थिति को समझें इससे आपको असी मन की सांती प्राप्त होगी यदि आप साधी सुदा हैं आपके सुसराल पक से किसी के साथ वाद व्याद हो सकते हैं तो यहाँ पर साधानी जरूर बरते हैं आज आप अपने बच्चों की परहाई में थोई चिंतित रह सकते हैं इसके लिए अपने बच्चों की परहाई में रोची समझनी होगी आपको बच्चों को उनके केरियर के परती प्रेरिद भी करें व्यापार और धन की बात्ति व्यापारियों के लिए आज की अच्छा रहने वाला है आपके आत्मिस्वास में विर्दी होगी जिसका फाइदा आपको व्यापार में मिलेगा आज किसी जौरत्मन ब्रक्ति को धनका दान जरूर करें नोक्री करने वाई जात्कों के लिए भी आज कहीं सामाने रहने वाले नोक्री में परिवर्तन का मन भी आपको हो सकता है कुछ जात्कों को सट्टेवाजी सादलाब भी हो सकता है विद्यार्थी की बातकित विद्यार्थियों का मन आठर चंचल रह सकता है अपने आपको सोसल मीडिया और मुगायल फोन से थरदूर रखें अब आपको अपने केरियर के परति सचेत हो जाना चाहिए स्वास्त की बातकित आज आपको किसी परकार की चिंता रह सकती है मन आसांध भी रहेगा जो आथक पहले से विवार हैं उन्हें अपने स्वास्त का द्याधान रखना चाहिए प्रेम समंद की बातकित आज आज आप जीवन साथी को समय दे पाएंगे जीवन साथी पर किसी प्रकार का सक करने से पहले सच्चाई को जानने की कोशिस करें अगर आप लंबे समय से प्यार की जार के सोच दें तो यह समय आपके लिए अच्छा सावित हो सकता है आज के निगर हारी सबजियां खाएंगे तो आपके लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुबरंग औरेंज कलर लखी नमर छे रहेगा बात करें विश्ची करासे की विश्ची करासे मुचे द्रमा छटे स्थान में विराजित है जिसके फ्रसुब आज आपकी कारियों के दिखता रहेगी कारी छेत में पड़िवार्तन का मन भी आपका हो सकता है आज आप अपनी वानी की मदुर्ता से बहुत सारे कारियों को लिप्टा सकते हैं अगर आप अपने वानी पाइंट अंकुस नहीं लगाएंगे तो बहुत सारी लोगों के आक्रोस का सामना आपको करना पर सकता है सासन और सत्ता के लोगों से कुछ सहीयोग आपको मिल सकता है आपके परिवार की पर्दिष्ठा बरेगी अगर कुछ नियाकारी आरम करना चाहते हैं तो इसमें कुछ समस्य अत्पन हो सकती है मन में किसी प्रकार की चिंता रह सकती है व्यापार और धन की बातकित अगर कहीं आपके पैसे बकाया है तो वहाँ से पैसे वसुली की पूरी संभावना बन रही है पिछले काज को आप चुका पाएंगे व्यापार में अगर कुछ लंबे समय से दिक्कतें चली आ रही है तो उसे खत्म करना अब अतियावस्यक हो गया है वरना इससे बहुत ज्यादा हानी का सामना आपको करना पड़ सकता है विद्यार्थी की बातकित आज आपका मन पढ़ाई में लगेगा लेकिन सफलता सब्रान पर रहने की सला बिलकुल भी नहीं दी जा रही है स्वास्त की बातकित आज आपका पाड़िवारी जीवन सुख में रहेगा जीवन साथी को समय दें और उसे समझें इससे आपके प्रेम समद्ध में नई उर्जा का संचार भी होगा लेकिन प्रेम समद्धों में स धनु असीम चंद्रमा सात्मी स्थान में विराजित है जिसके प्रसुप आज आप अपनी बातों को समाज में मजबूती के साथ रख पाएंगे आपके बच्चों के साथ आपका समय अच्छा बीतेगा कई माहिनों में आज करने आपके चिनोतियों से भार रह सकता है अगर आज आपको जीवन का कोई बड़ा फैसला लेना हो तो किसी अन्वावी लोग की सलाज ओड लें आपके मन में आज कोई नकारत्मा विचार आ सकते हैं जिससे आपका कारी प्रभावित हो सकता है आज आज आपकी बोली गई बातों को आपके पर्तितन्यों दोरा तोर कासे बात लेकर किसी काम के लिए निकलेंगे तो उसमें सफलता मिलेगी आपको ओफिस या व्यापार में आपके सहकर्मियों के साथ आपका दिन अच्छा बितेगा व्यापार और धन की बात के तो व्यापार के दिश्ट्री से आज की आपके लिए अच्छा रहने वाला है जो आतक व्यापार करते हैं उन्हें व्यापार में लाब हो सकता है समान व्यापारियों के बीच आपकी परतिष्ठा बढ़ेगी आवेसकता होने पर आपको आपके भाई बाइनों से आर्थिक मदद भी मिल सकती है नोकरी करने वारी जातकों के लिए भी आज करने अच्छा रहने वाला है और फिस में सहकर्मी और सीनियर के बीच आपका मान समान बढ़ेगा विद्यार्थी की बातकित आपको आज लक्ष प्राप्ती के लिए ज़्यादा महत करने की आवेस सकता है ज्यादा महनत करेंगे तो ही आपको सफलता के पाप्ती होगी स्वास्त की बात के तो स्वास्त के द्रिष्टी से कुल मिला के आज के लिए आपका दिन अच्छा रहने वाला है कनी-कनी जातकों को किसी प्रकार के चिंता रह सकती है प्रेम समन की बात के तो आविवाहित जातकों को, आज जीवन साथी से सह्योग प्राप्त हो सकता है जो आतक आविवाहित है उन्हें कोई नया पार्टनर भी मिल सकता है आज किन ताम्बे के बरतन में पानी पीते हैं तो आपके लिए शुब रहेगा आपके लिए आज का सुब्रंग पीला रेंग लकी निम्मराज का चार रहेगा बात कहें मकर रासी की मकर रासीम चंदरमा आज आठवे अस्थान वे विराजित है जिसके फ्लसुप आज आपको परिवार जनों का साथ मिलेगा खास करके बड़े भाई भानों से मता पिता से भी आर्थिक सा योग आपको मिल सकता है परिवार की सुक्सान्ती का माहौल बना रहेगा जिसके फ्लसुप घर में साकारतमकता भी रहेगी लेकिन आज आपके लिए लाई जहरे की योग भी बनना है तो आपको सबसे अच्छे समझ बना के रखने होंगे खास करके सगे समंधियों से परोसियों से किनी किनी जात्कों को कोई अच्छा दोस्त भी मिल सकता है लेकिन किसी नई पर भरोसा करने से पहले उनकी जांच जोड़ करें आज आपके जिद्धी रवये की वज़े से आपको कुछ नुकसान हो सकता है तो कलपलाओं के पीछे ना दो रहे सोच समझ कर काम ले अगर आपके पिता और धन्गों की सलाह से किसी काड़ी को आप करते हैं तो उसमें सफलता प्राप आपको होगी व्यापार और धन की बात करें तो आज आपको व्यापार में करी चिनोतियों का सामना करना पर सकता है लेकिन इस चिनोति से घबरा ही नहीं बलकि इसका सामना डटकर करें आज किसी से पैसे उधार लेने से बचें आज कर लिएगे पैसे आप जल्दी से चुका नहीं पाएंगे जुर्या तक नोकरी कर रहे हैं उनके सहकर्मियों के साथ उनके समन बिगर सकते हैं आज आपके सहकर्मिय आपके बड़े पर्तिजन्दी साबित हो सकते हैं इससे बचने के लिए अपने सीनियर के सामने अपने आपको अच्छे से परजन करें, आज आपके खर्च में विर्धी भी होगी, विद्यार्थी की बात के विद्यार्थियों के लिए आज के इन सामाने रहने वाले अपने समय को बरबात करने से बचें, समय का एक एक पल महत प्रेम समन्द की बात करें, जीवन साथ ही से हलकी नुख्जों के बाद अच्छे समन्द भी बनेंगे, आपको कोई पार्टनर भी आज मिल सकता है, लेकिन पार्टनर का चुनाओ करने में सब्धानी बरते हैं, प्यार के जहार करने से आज बचें, आज किन गुर खाएंगे, तो आपके लिए सुब रहेंगे, आपके लिए आज का सुब रंग हरारंग लकी निम्मरायत का छे रहेगा, बात करेंगे कुमरासी की, कुमरासीम चंदर्मा नौवे इस्थान में विराजित है, जिसके फ्रसुप आज आप अपनी बातों को समाज में अच्छे देंक से र आज आप मांसिक सांती का अनभाव करेंगे, लेकिन कुछ आतब किसी अज्यात भाई से परिशान भी रह सकते हैं, व्यापार अधन की बात के चाहे आप व्यापार करते हो जौब करते हो, आपके अधिनस्त करमचारियों का सही होग आपको प्राप्त होगा, किसी करीबी मि आपकान या गारी की तलास है, उनकी घोज भी पूरी हो सकती है, जो आतक नोकरी कर रहे हैं, उनके लिए भी आज किन अच्छा रहने वाला है, ऑफिस में कोई नई जीमेदारी आपको दी जा सकती है, आपके ट्रांसफर होने के योग भी बन रहे हैं, विद्यार्थी की ब आने वाला है, जो आतक पर्तियोगता परिच्छा की तैयारी कर रहे हैं, उन्हें सफलता मिल सकती है, स्वास्ति की बात के ट्रांसिक सानती का अनभाव करेंगे, प्रेम समंद की बात के प्रेम समंदों को सुद्रिट बारने के लिए, आज अपने जीवन साथी के साथ समय पिताएं, अपने आपको उचा और अपने जीवन साथी को नीचा दिखाने के कोशिज तो भूल कर भी ना करें, इससे वादवियात की स्थित्य उत्पन हो सकती है, जिन और विवाही जातकों को साथी की तलास है, उनकी खोज पूरी हो सकती है, आज के लिए दूद से बनी आपको संबान की प्रापति होगी, आप जो भी काम करते हैं, उसमें आपको प्रोध साहन मिल सकता है, अपने पर्तिय अंदियों को परास्त करने में आपको सफलता प्राप्त होगी, अपने घर के काडियों में आज आप वैस्थ भी रहेंगे, बहुत्वान के परतियों सकते हैं व्यापार और धन की बात करें तो आज आप में आत्विस्वास भरपूर होने के कारण आप मानसिक तोर पर मजबूत न जराएंगे जिसका फाइदा आपको भी व्यापार में मिलेगा जो आतक नोकरी कर रहें उन्हें अपने सहकर्वियों से चुनोती मिल सकती है अपने पढ़ाई ध्यान दे स्वास्त की बात करें तो आज आपको अपने स्वास्त के परती सचेद रहना चाहिए कोई पुरानी बिमारी आपको आज परिसान कर सकती है कुछ जात्यों को जोरों का दर्द परिसान कर सकता है तो हलका व्यायाम करना अब अत्ति उत्तम आप तो मित्र ये थाज के 12 रासी का रासी फल आप जालनेते हैं आज का सुप समय आज का सुप समय यानि की कोई काल रहने वाल है दिन के 9 बच कर 12 मेर्स लेकर 10 बच कर 41 मेर तक इस समय में कोई भी नयाकारी आरम करेंगे तो उसमें आपको सफलता हाथ लगेगी आज का सुप समय यानि की राहु काल रहने वाए दिन के 1 बच कर 40 मेर्स लेकर 3 बच कर 9 मिनट तक इस समय में कोई भी नयाकारी आरम करेंगे तो उसमें आपको और सफलता हाथ लग सकती है दिसा सुल दक्षिन दिसा में आज है दक्षिन दिसा में किसी भी खास प्रियोर्जन से याता ना कर तो मित्रो ये थाज का संपूर्ण रासिफल कलके संपूर्ण रासिफल के लिए द्रहम सिक्षा के साथ और देखते रहे है द्रहम सिक्षा जे मता दे